हेलो एवरीवन, मैं आपका होस्ट और दोस्त Aakash all India students community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, कल हमने noun स्टार्ट किया था और ये noun का दूसरा क्लास है और ओवरऑल इंग्लिश का हमारा फिफ्टी सिक्स्थ क्लास है। इससे पहले छप्पन क्लासेस हमारे इंग्लिश की हो चुकी है। हमने कल noun को पढ़ना स्टार्ट किया। noun के बारे में मैंने बताया था, ये फंक्शनल ग्रामर का पार्ट है, हम noun को कैसे यूज कर सकते हैं इसके बारे में हमने सीखा। noun को हम पहचानते कैसे हैं किसी sentence में, ये हमने पढ़ा था। हमने पढ़ा noun के काइंड्स के बारे में, कॉमन noun हम कैसे बनाते हैं, एब्स्ट्रैक्ट noun का प्रीफिक्स और सफिक्स का यूज करते हुए हम कैसे चीज़ों को एब्स्ट्रैक्ट noun में बदलते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं noun को आगे। दोस्तों, आज की ये वीडियो आप लोगों के बहुत सारे भ्रम को दूर करेगी और ये भ्रम है कि आप लोगों को इंग्लिश आता है। आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप इंग्लिश का पेपर देने बैठे हो और आपको जवाब लग रहा हो कि हंड्रेड परसेंट ये सही जवाब होगा, लेकिन आंसर की आया तो जवाब गलत मिलता है, क्योंकि आप लोग जो आज तक पढ़ते आए थे वो गलत पढ़ रहे थे और आपको सही फैक्ट्स और आप बोल सकते हैं सही बेसिक ग्रामर का आपको नॉलेज नहीं था। तो आज आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी, लेकिन सीखने को उसी को मिलेगी जो इस वीडियो को लास्ट तक देखेगा। जब एक sentence आता है उसमें एरर कैसे छांटते हैं ये आज आपको सीखने को मिलेगा, क्योंकि हमें बहुत सारी चीज़ हमें लगती सही है लेकिन ग्रामेटिकल रूल्स के अकॉर्डिंग अगर हम देखते हैं तो वो गलत होती है। तो आपके बहुत सारे भ्रम आज दूर होने वाले हैं और इंग्लिश आने का भ्रम भी शायद आपका दूर हो सकता है। और आप डेली अब सीरियस होके अगर इस वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो डेली सीरियस होके फिर इंग्लिश को पढ़ने लगेंगे कि हाँ, इंग्लिश बहुत ही प्यारा सब्जेक्ट है। तो शुरू करते हैं। अब अगला पॉइंट है noun की कैटेगरी। noun को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, कौन कौन सी? काउंटेबल, अनकाउंटेबल। हमारा भ्रम है कि काउंटेबल, जिन चीजों को हम गिन सकते हैं हम उसे काउंटेबल noun बोल सकते हैं, और जिन चीजों को हम नहीं गिन सकते हम उसे अनकाउंटेबल noun बोल देते हैं। अगर आप लोग भी यही सोचते हैं तो आप बहुत ही गलत सोचते हैं और पेपर में गलत करने वाले हैं। काउंटेबल का मतलब यहां पर वो नहीं है कि अगर आप जिस चीज को गिन सके वो काउंटेबल है, काउंटेबल noun हो जाएगा, और अनकाउंटेबल जिसको आप गिन नहीं सकते वो अनकाउंटेबल noun. अगर आप लोगों ने ऐसा पढ़ा है तो गलत पढ़ा है, आप क्योंकि छोटी क्लासेस में हमें यही सिखाया गया था। लेकिन बेसिक ग्रामर क्या कहता है कि जो हमारा कॉमन noun होता है, कॉमन noun को अगर हम सिंगुलर से प्लूरल में बदल सकते हैं एस या ई एस लगाकर, वही काउंटेबल होता है। समझ में आया? कॉमन noun के बारे में कल मैंने आपको पढ़ाया था। कॉमन noun को अगर हम सिंगुलर से प्लूरल में चेंज कर सकते हैं एस या ई एस लगाकर, वो काउंटेबल होता है। अनकाउंटेबल कौन कौन से होते हैं अब उसके बारे में जान लेते हैं। अनकाउंटेबल जैसे मटेरियल noun जो है ये अनकाउंटेबल में आता है। Material noun, material noun, abstract noun, abstract noun भी जो है अनकाउंटेबल होता है, और हमारा जो प्रॉपर noun है ये भी अनकाउंटेबल होता है।
और हम इसके अंदर एस या ई एस का यूज नहीं कर सकते। अगर किसी के साथ एस या ई एस का यूज हुआ है इसका मतलब वो अनकाउंटेबल है। अब कुछ एग्जाम्पल है आप, आपके सामने। अब आप लोगों को मैंने काउंटेबल और अनकाउंटेबल के बारे में बताया। आपको मैं तीन मिनट का समय देता हूं, इन सारे एग्जाम्पल्स में आप मुझे काउंटेबल और अनकाउंटेबल लिखकर कमेंट करो कि स्टार काउंटेबल है या अनकाउंटेबल। देखते हैं आप कितना सीखते हैं और कितना जानते हैं, फिर मैं आपको बताता हूं। आपके पास है तीन मिनट, बताइएगा, जल्दी से कमेंट करें, स्टार काउंटेबल है या uncountable. Book, bag, pen, jewellery, money, poetry, gold, silver, ring, vehicle, traffic, work, health, Wednesday, Rohan, beauty, hair. समय है, समय लीजिए, करिएगा। अब मैंने आपको टाइम दिया है तो करिएगा। अगर आप सीखने आए हैं, जैसे मैं बोल रहा हूं वैसे करते जाइए, बताइएगा। तो देखिए, सबसे पहले हम स्टार की बात करते हैं और बहुत बहुत सारे लोगों ने स्टार को अनकाउंटेबल बोल दिया है, लेकिन स्टार जो है काउंटेबल है। क्यों? क्योंकि स्टार को हम स्टार्स में बनाकर इसके कॉमन noun है स्टार, और इसमें एस या एस जोड़ के इसे हम क्या कर सकते हैं, कॉमन noun में इसका जो है आ, क्या बना सकते हैं, बताइएगा। वेरी गुड, सिंगुलर से प्लूरल में इसको चेंज कर सकते हैं। सेम बुक भी काउंटेबल है क्योंकि बुक का प्लूरल बन सकता है बुक्स, बैग का प्लूरल बन सकता है बैग्स, काउंटेबल है, पेन का बन सकता है पेन्स। ज्वेलरी जो है मटेरियल noun है तो ये अनकाउंटेबल हुआ। मनी, मनी जो है लिक्विड की फॉर्म में होता है, मतलब लिक्विडिटी की फॉर्म में होता है, और मनी जो है हम अनकाउंटेबल में रखते हैं। किसमें? अनकाउंटेबल। बहुत सारे लोगों ने, क्योंकि हम रोज पैसा गिनते हैं तो हमारे दिमाग में सेट होता है कि मनी इज काउंटेबल, लेकिन एक्चुअली में in noun money is uncountable क्योंकि ये लिक्विडिटी की फॉर्म में होता है। पोएट्री, देखो पोएट्री जो है पोएट से बना है और आर वाई यहां पर हमें क्या लगा है, सफिक्स लगा हुआ है, तो ये क्या हो गया, एब्स्ट्रैक्ट noun, तो इसकी वजह से ये क्या हो गया हमारा अनकाउंटेबल। गोल्ड मटेरियल है, सिल्वर मटेरियल है तो अनकाउंटेबल, रिंग मटेरियल है। अब व्हीकल्स की बात करें, व्हीकल, व्हीकल के साथ हम एस ई I S जोड़ सकते हैं, मतलब इसका प्लूरल बना सकते हैं, तो ये क्या हुआ, काउंटेबल noun. ट्रैफिक, ट्रैफिक का कोई भी प्लूरल नहीं होता है इसलिए अनकाउंटेबल। क्लियर हो रही है चीजें। वर्क, वर्क एक्सेप्शनल है, अनकाउंटेबल में आता है, तो इस चीज को आप याद रखेंगे। वर्क किसमें आता है, अनकाउंटेबल। हेल्थ, हेल्थ में यहां पर आप देखेंगे आपको जो है सफिक्स यूज आएगा टी एच का, हील के साथ हम टी एच जोड़ रहे हैं तो मतलब रूट वर्ड हील है, किसी चीज को ठीक होना, और वो बनाता है हेल्थ, तो ये एब्स्ट्रैक्ट noun है, अनकाउंटेबल है। वेडनेसडे प्रॉपर noun के अंदर आता है, वेडनेसडे दिनों का नाम, और ये क्या हुआ, अनकाउंटेबल। रोहन किसी का नाम प्रॉपर noun है, अनकाउंटेबल। ब्यूटी सुंदरता एब्स्ट्रैक्ट noun है तो अनकाउंटेबल। हेयर आप गिन नहीं सकते, अनकाउंटेबल। आपको चीजें क्लियर हो गई होगी।
तो अभी तक आप लोगों ने अगर ये पढ़ा था जिन्हें आप गिन सकते हैं वही काउंटेबल है, और आप जिन्हें नहीं गिन सकते वो अनकाउंटेबल। लेकिन अब आपकी पूरी थ्योरी बदल चुकी होगी कि पेपर में आप क्या गलती करते थे। पेपर में कभी-कभी लिखा आ जाता था स्टार, तो आप क्या सोचते होंगे यार तारों को कोई नहीं गिन सकता, ठीक है, तो आप उसे किसकी श्रेणी में रखते थे, अनकाउंटेबल की। लेकिन स्टार्स का प्लूरल फॉर्म बनता है, और जिन लोगों जिनका प्लूरल फॉर्म बनता है, जिन कॉमन noun का प्लूरल फॉर्म बनता है, जिनके साथ एस या ई एस लगता है, वो काउंटेबल होते हैं, बाकी अनकाउंटेबल होते हैं। चीजें क्लियर हुई हाँ कि ना, कमेंट करके जरूर बताएं। अब बढ़ते हैं आगे। आगे हम बात करते हैं, अगला इसकी जो कैटेगरी है वो है जेंडर। noun के जेंडर के बारे में हम पढ़ेंगे। जेंडर कितने हैं, मस्कुलिन जो मेल रिप्रेजेंटेटिव को शो करता है, जैसे बॉय, मैन, फादर, हस्बैंड, ये सारे क्या है, मेल कैटेगरी को शो कर रहे हैं। दूसरा है फेमिनाइन। फेमिनिन क्या है, जो फीमेल कैटेगरी को शो करे, girl, woman, mother, wife. Neutral क्या है, ऑब्जेक्ट। न्यूट्रल आप जिसको बोल सकते हैं, ऑब्जेक्ट की बात करें या फिर नॉन लिविंग की बात जहां पर हो रही है उसको हम न्यूट्रल बोलते हैं, जैसे चेयर, टेबल, पेन। और एक है कॉमन जेंडर, और हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कॉमन जेंडर ही एग्जाम में यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। कॉमन जेंडर क्या है, जिसमें मेल और फीमेल दोनों की बात हो, जिसमें मेल और फीमेल दोनों की बात हो, उसे हम कॉमन जेंडर बोलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे समझो टीचर, टीचर मेल भी हो सकता है फीमेल भी हो सकता है, लेकिन दोनों के लिए हमने टीचर बोल दिया तो दोनों कैटेगरी उसके अंदर आ जाती है। तो मतलब जहां पर दोनों कैटेगरी शो हो जाए उसे हम बोलते हैं कॉमन जेंडर। जैसे डॉक्टर मेल्स भी होती है, फीमेल भी होती है, स्टूडेंट में बॉयज भी होते हैं, गर्ल्स भी होती है। तो ये है कॉमन जेंडर, और यहीं से हमारे एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। कैसे बनता है ये देखिएगा। जैसे यहां पर आप लोगों के लिए सवाल है, आप इसको करने की कोशिश करिएगा, फिर मैं समझाता हूं कैसे एरर्स हमें छांटने होते हैं। A student must utilize his or her time. बताइएगा यहां पर आप हिज और हर में से क्या यूज करेंगे। The teacher should be committed to his or her purpose. तो इन दोनों को आप जल्दी से ठीक करें, आपको मैं देता हूं 30 सेकंड। पहले में आप हिज या हर का यूज करेंगे, दूसरे में हिज या हर का यूज करेंगे। तो चलो देख लेते हैं। इसको जानने से पहले हम कॉमन जेंडर में प्रायोरिटी की बात करते हैं। प्रायोरिटी किसको हम प्रायोरिटी देंगे। देखो अगर sentence में कहीं पर कॉमन जेंडर आया है, जैसे टीचर, स्टूडेंट या फिर डॉक्टर, सोल्जर, तो ये क्या है, सोल्जर में मेल भी होता है, फीमेल भी होता है। ऐसे ही टीचर में मेल भी होते हैं, फीमेल भी होते हैं। अगर कॉमन जेंडर की बात हुई है तो हम सबसे पहले प्रायोरिटी देते हैं ही, हिज और हिम को। तो अगर sentence में ही, इज, हिम है तो इनमें से हम प्रायोरिटी देंगे। अगर दूसरे नंबर पर हम प्रायोरिटी देते हैं इट, इट्स, इट को, और तीसरे नंबर पर अगर इट, इट्स, इट भी नहीं है उसके अंदर, तब हम प्रायोरिटी देते हैं सी, हर और हर को। अब आप यहां पर देखिए, A student must utilise his her time. तो यहाँ पर कॉमन जेंडर आया है तो हम हिज बोलेंगे क्योंकि प्रायोरिटी हम ही, हिज, हिम को देते हैं। The teacher should be committed to his purpose होगा, हर पर्पज नहीं होगा क्योंकि कॉमन जेंडर है और कॉमन जेंडर में प्रायोरिटी हम किसको देते हैं, ही, हिज, हिम को देते हैं। क्लियर हुआ? आई होप आपको चीजें समझ में आ रही होगी। अरे हाँ कि ना, मैंने कहा था बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेगी। ओमिशन एरर्स छांटने आएंगे आज आप लोगों को कि कैसे एरर्स बनते हैं और कैसे आप ढूंढते हैं और फिर भी गलत कर देते हैं। अब कॉमन जेंडर से और भी सवाल बनते हैं। एक बार इनको आप लोगों के पास तीन मिनट का समय है और सारे वर्ड्स आप लोगों के सामने हैं। इन वर्ड्स में आपको बताना है कौन सा वर्ड यहां पर सही है, कौन सा नहीं है। जब ओमिशन एरर में ये वर्ड्स आते हैं तो हमें पता नहीं लगता कि गलती कहां पर है, लेकिन आज के बाद जब ये वर्ड्स का यूज होगा sentence में, आप तुरंत पहचान लेंगे कि क्या गलती हुई है। तो एक बार आप सोचो, फिर मैं आपको बताऊंगा कौन सा वर्ड सही है कौन सा सही। पहले आप बताओ कि इन जो नीचे कुछ वर्ड्स दिए गए हैं इनमें से कौन सा सही है कौन सा सही नहीं है। जैसे soldier, soldier, male soldier, man soldier, woman doctor, female doctor, female inspector, gentleman, gentle woman, lady, gentle lady, female representative, man dress, female accessory और female seat, woman shoes, woman seat. तो यहाँ पर कुछ वर्ड्स हैं ये, और इन वर्ड्स में से आप मुझे बताएंगे कौन-कौन से वर्ड सही हैं और कौन-कौन से वर्ड का यूज करना गलत होगा। आपके पास है तीन मिनट, जल्दी से बताइए, कमेंट करके जरूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर रुकना नहीं चाहिए अगर आप चाहते हैं कि आपको इंग्लिश अच्छे से और इसी तरीके से कवर कराई जाए। कमेंट करिए, बोलिए। जब तक आप खुद करना स्टार्ट नहीं करेंगे, गलत चीज़ें करोगे तभी तो सही सीखोगे। अगर आप करना ही नहीं चाहोगे, बस चाहोगे कि मैं ही बताता रहूं, तो चीज़ें समझ नहीं आएगी। थोड़ा सा खुद का भी दिमाग लगाए कि इन शब्दों में से कौन सा शब्द सही है और कौन सा गलत, किसका इस्तेमाल हम नहीं कर सकते। तो चलो, आई होप बहुत सारे लोगों ने कर लिया होगा। अगर नहीं किया है अभी तक, वीडियो को पॉज कर लो, उसके बाद कमेंट करो पहले कौन से वर्ड सही है, सोल्जर सही है कि नहीं है। स्पेलिंग चेक नहीं करना है कि क्या आप इस वर्ड को यूज कर सकते हैं, ये बताना है। अब इसे पहचानने के लिए कुछ नियम है, ये देख लो, इससे आपको चीजें क्लियर होंगी। अब जैसे जॉब, टाइटल, रैंक और प्रोफेशन की अगर हम बात करें तो उन वर्ड्स के साथ हम मैन और वुमेन का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी हम किसी जॉब की, टाइटल की, रैंक की या प्रोफेशन की बात करेंगे, हम उसके साथ मैन और वुमेन का इस्तेमाल करेंगे, कभी भी मेल और फीमेल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। चीजें समझ आ रही है? मेल और फीमेल का इस्तेमाल हम तब करेंगे जब फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर नॉन लिविंग चीजों की बात की गई होगी। समझ में आ रहा है? अरे सुन रहा है ना तू? बिल्कुल। जॉब, टाइटल, रैंक और प्रोफेशन के लिए हम मैन और वुमेन का इस्तेमाल करेंगे। फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स और नॉन लिविंग थिंग के लिए हम मेल और फीमेल का इस्तेमाल करेंगे। अब देखिएगा जैसे सोल्जर, बिल्कुल सही है, हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Soldier is a correct word, क्योंकि यहां पर किसकी बात की गई है? रैंक की बात की गई है, प्रोफेशन की आप बात कर सकते हैं। मैंने अभी बताया रैंक और प्रोफेशन के साथ हम मैन और वुमेन की बात कर सकते हैं, तो हम मैन सोल्जर बोल सकते हैं, लेकिन हम मेल सोल्जर नहीं बोलेंगे। क्लियर हुआ? मेल सोल्जर क्यों नहीं बोलेंगे? क्योंकि मेल सोल्जर में हम फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स या नॉन लिविंग की बात करते हैं, तो मेल सोल्जर अगर पेपर में लिखा आया है तो सही है, लेकिन अगर sentence में मैन सोल्जर लिखा आ जाता है तो एरर यहां पर मैन सोल्जर का होगा। चीजें समझ आ रही होगी अब कि कैसे एरर्स छांटते हैं। दूसरा, वुमेन डॉक्टर, फीमेल डॉक्टर, कभी भी हम जो है आप क्या बोलेंगे बताइए? वुमेन डॉक्टर बोल सकते हैं? फटाफट से बताइए। मैंने अभी बताया डॉक्टर एक प्रोफेशन है, डॉक्टर का क्या है? एक प्रोफेशन है, और प्रोफेशन के साथ हम मैन और वुमेन का इस्तेमाल करते हैं। किसका? मैन और वुमेन का। तो हम यहां पर वुमेन डॉक्टर बोलेंगे, ना कि फीमेल डॉक्टर, तो ये सही होगा। फीमेल डॉक्टर आपने सुना होगा, उसको बोलना बिल्कुल गलत है। तो आपको बहुत सारी चीजें अब देखना और समझ आ रहा होगा कि आपने कितनी चीजें गलत सीखी हैं और आप गलत लिखते हैं। ओमिशन एरर में हम यही गड़बड़ कर देते हैं और बाद में पता सोचते हैं कि ये कैसे एग्जामिनर ने हमारा गलत काट दिया है। समझ आया? क्योंकि यहाँ पे प्रोफेशन की बात हुई है और प्रोफेशन के साथ हम वुमेन डॉक्टर बोलेंगे, ना कि फीमेल डॉक्टर। इंस्पेक्टर के साथ क्या हम फीमेल इंस्पेक्टर बोलेंगे? नहीं बोलेंगे। तो फीमेल इंस्पेक्टर भी क्या होगा? गलत होगा। फीमेल इंस्पेक्टर भी क्या होगा? गलत होगा। क्या होना चाहिए? Women inspector. क्लियर हुआ? चीजें समझ आ रही है? बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, एक बार देखिए जेंटलमैन। तो जेंटलमैन किसी के सामने जेंटल मतलब रेस्पेक्ट के लिए बात कर रहे हैं तो बिल्कुल सही है। जेंटल वुमेन रेस्पेक्ट के लिए बात कर रही की जा रही है, तो ये भी हमारे लिए बिल्कुल सही है। लेडी खुद रेस्पेक्ट, रेस्पेक्टेबल वर्ड है, ये वर्ड सही है, लेकिन जेंटल लेडी दो बार रेस्पेक्ट का हम इस्तेमाल नहीं करेंगे तो जेंटल लेडी कहना बिल्कुल गलत होगा। अगर जेंटलमैन लिखा है सही है, जेंटल वुमेन लिखा है सही है, लेडी लिखा है सही है, लेकिन जेंटल लेडी अगर लिखा है वो गलत है, क्योंकि लेडी खुद एक रेस्पेक्टेड वर्ड है। आगे बात करते हैं फीमेल रिप्रेजेंटेटिव, ये वर्ड बिल्कुल सही है। फीमेल रिप्रेजेंटेटिव, रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर काम करते हैं, तो मतलब एक फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर आप नॉन लिविंग थिंग्स का यहां पर बात कर सकते हैं। आगे वर्ड देखिएगा मैन ड्रेस। मैन ड्रेस जो है ये गलत वर्ड है, मैन ड्रेस नहीं होता, मेल ड्रेस होता है, ठीक है। तो मैन ड्रेस आप नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे? मेल ड्रेस बोलते हैं हम, मैन ड्रेस नहीं बोलते, मेल ड्रेस का यहां पर इस्तेमाल, क्योंकि ड्रेस जो है एक नॉन लिविंग है और नॉन लिविंग के साथ हम मेल या फीमेल का इस्तेमाल करते हैं। आई होप आपका दिमाग की खिड़कियां खुल रही होंगी। वुमेन शूज, क्या हम वुमेन शूज का इस्तेमाल करते हैं? बिल्कुल आप समझ गए होंगे। शूज जो है क्या है?
Very good, non living है, और नॉन लिविंग के साथ हम फीमेल शूज का इस्तेमाल करेंगे, ना कि वुमेन शूज का, तो ये वर्ड गलत है। वुमेन सीट, वुमेन सीट बताइएगा, वुमेन सीट सही है या फीमेल सीट? अभी मैंने बताया सीट जो है नॉन लिविंग है, तो वुमेन का नहीं फीमेल सीट होना चाहिए, तो करेक्ट आंसर होगा फीमेल सीट। एक बचा है फीमेल एसेसरी, बिल्कुल सही जवाब है, जैसे झुमका वगैरह पहन लिया जो लड़कियों के सामान से संबंधित, दैट इज फीमेल एसेसरी, ये वर्ड बिल्कुल सही है। तो बहुत सारी चीज़ों में अब आपकी चीज़ें समझ आ रही होगी कैसे आप एग्जाम में गलती करते थे। हमें वुमेन सीट भी सही लगता था, हमें जो है फीमेल इंस्पेक्टर और वुमेन इंस्पेक्टर भी सही लगता था। आप सोचते हैं फीमेल इंस्पेक्टर सही है, लेकिन फीमेल इंस्पेक्टर एक्चुअल में गलत होता है, फीमेल डॉक्टर एक्चुअल में गलत होता है, वहां पे वुमेन डॉक्टर होता है, क्योंकि डॉक्टर जो है क्या कर रहा है, कोई किसी प्रोफेशन को, रैंक को बताता है। दोस्तों पसंद आए और लगे कि यार कुछ अच्छा सीखा है, सर ने ज़बरदस्त सिखा दिया जो आज तक नहीं सीखा था, तो इस वीडियो को रो, रोकना मत, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना अगर आप चाहते हैं आपको इंग्लिश में कंप्लीट करा दूं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है, अब बात करते हैं noun के केस के बारे में। केस को बोलते हैं कारक, ठीक है। जैसे केस में सब्जेक्टिव केस आता है, सब्जेक्टिव केस क्या है, noun is use as a subject, जहां पर noun का हम एक सब्जेक्ट की तरह से यूज करते हैं। दूसरा है ऑब्जेक्टिव केस। ऑब्जेक्टिव केस में क्या है, जहां पर हम noun को ऑब्जेक्ट की तरह यूज करते हैं। जैसे मानसी इनवाइटेड रोहन, यहां पर मानसी क्या है, सब्जेक्ट है, और रोहन जो है एक ऑब्जेक्ट की तरह काम कर रहा है, तो यहां पर रोहन जो है ऑब्जेक्टिव केस है। आगे देखिए, आगे है वोकेटिव केस। वोकेटिव केस क्या होता है, किसी को संबोधित करना। जब हम कोई चीज किसी को संबोधित करके करते हैं दैट इज वोकेटिव केस। जैसे किसी को संबोधित, एड्रेस पर्पज के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। जैसे Rahul you can go home, हम सीधा ये भी बोल सकते हैं यू कैन गो होम. तो मतलब राहुल को यहाँ पर क्या बोला कि राहुल तुम जाओ, Rahul you can go home, तुम घर जा सकते हो। या फिर हम राहुल का इस्तेमाल यहाँ पर लास्ट में भी कर सकते हैं, you can go home Rahul. तो मतलब किसको संबोधित कर रहे हैं, राहुल को। तो मतलब वोकेटिव केस जब किसी को संबोधित करने के लिए हम उसका इस्तेमाल करें। आगे बढ़ते हैं पजेसिव केस, और यहीं से हमारे एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। और आप लोगों को एक और भ्रम यहां पर आज दूर होगा जो बहुत सारे लोग गलत करते हैं। पजेसिव केस क्या कहता है, पजेसिव केस अपना अधिकार दिखाता है, ओनरशिप, कि ये गाड़ी मेरी है, मेरा, ठीक है। तो मतलब अधिकार जहां पर दिखाने की बात हो वहां पर होता है ओनरशिप या बिलोंगिंग को ये शो करता है, उसे हम बात करते हैं पजेसिव केस। अब पजेसिव केस से क्वेश्चन बहुत एग्जाम में बनते हैं, जैसे living noun, living living noun क्या है, नाउन्स प्रोफेशन, मतलब यहां पर नाउन्स का जो है आप बोल सकते हैं नाउन्स प्रोफेशन। लिविंग noun मतलब लिविंग के साथ हम अपोस्ट्रोफी एस का इस्तेमाल करके लिख देते हैं और नॉन लिविंग के साथ हम ऑफ का इस्तेमाल करते हैं। जैसे राम्स हाउस, तो यहां पर क्या है, लिविंग है, लिविंग के साथ यहां पर noun हटा देना, यहां पर होगा लिविंग के साथ हम अपोस्ट्रोफी एस और उसका प्रोफेशन आएगा, और नॉन लिविंग के साथ प्रोफेशन ऑफ noun का इस्तेमाल हम करने वाले हैं। जैसे आप देखिए राम्स हाउस, तो मतलब राम जो है लिविंग बीइंग है तो हमने अपोस्ट्रोफी एस का इस्तेमाल किया और हाउस लिखा। करण जो है लिविंग बीइंग है तो उसके साथ अपोस्ट्रोफी एस लिखा, हाउस लिखा। लेकिन अगर पेपर में हाउस ऑफ राम लिखा आ जाए और आप इसको सही मान लेते थे तो गलत होगा, क्योंकि राम लिविंग बीइंग है और लिविंग के बाद अधिकार दिखाने के लिए अपोस्ट्रोफी एस के बाद हम हाउस का इस्तेमाल करेंगे। तो राम्स हाउस होगा, ना कि house of Ram. Karan's house होगा, ना कि हाउस ऑफ करण। चीजें समझ में आ रही है कि जब भी कोई लिविंग noun है और लिविंग noun को दिखाने के लिए हम अपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे, जबकि जब नॉन लिविंग है, नॉन लिविंग के साथ अधिकार दिखाने के लिए जब आपको नॉन लिविंग का अधिकार दिखाना हो तब आप ऑफ का इस्तेमाल करेंगे। जैसे टेबल्स कवर, टेबल्स कवर नहीं होता है, कवर ऑफ टेबल होगा, क्योंकि टेबल जो है यहां पर क्या है, नॉन लिविंग थिंग है। टेबल जो है यहां पर नॉन लिविंग थिंग है, तो हम कवर ऑफ टेबल बोलेंगे, ना कि टेबल्स कवर। तो इन चीजों में भी हम गड़बड़ करते थे। आपको शायद ये सारी चीजें अब तक मैंने जितना पढ़ाया है बहुत अच्छे से समझ आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करिएगा। अभी बहुत कुछ चीजें बाकी आनी है noun से भी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं। और हर एक वीडियो हर एक आपके दोस्त के फैमिली रिलेशन, जहां जहां आप जिस जिसको जानते हैं उसके फ़ोन में जो एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है ये वीडियो होना चाहिए। तो मैं आगे तभी कंटिन्यू रखूंगा जब आप लोगों का सपोर्ट मिलेगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, take care, love you all, bye bye. जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। Thank you.